सत्गुरु महाराज की प्यारी संगत, भगत जनो, बेहनो, भाईयो, सबसे पहले आओ गुरु महाराज की बक्षियोई फते कहें, वाहिगुर जी का खाल्शा वाहिगुर जी की फते. आज मैं एक बहुती गंभीर मुद्दा लेके आपके बीच उत्रा हूँ. बींग संत बाबा स्वरंजी सिंग, I know my responsibilities. मुझे इस बात का इल्म है, कि मैंने अगर धार्मक विद्या को लोगुं तक पहुंचाना है, तो फिर मेरे प्रांत में, मेरे देश में, मेरे महले में, मेरे शहर में, अगर कुछ गल्ट हो रहा है, हमने उस पर भी उस चीज़ को भी देखना है, ताके हम एक complete चीज़ तयार कर सकें. हम all round development चाते हैं, हमें पता होना चाहिए, मेरे घर्क में क्या घट रहा है, मेरे महले में क्या घट रहा है, मेरे शहर में क्या हो रहा है, मेरे प्रांत में क्या हो रहा है, मेरे देश में क्या हो रहा है, और कहां हमें कुछ कहना है, हमारा केवल सिर्फ इतना ही दर्म नहीं रोड़ता कि हम दर्बार में बैठके गुरदवारे मंदर मश्जद गरजा घर में बैठके सिर्फ पावन पवित्र शब्दों के उचारन ही करें उनी को कहें नहीं जो समाज में कमी है सोसाइटी में कमी है अगर कुछ गल्ट हो रहा है तो उसको हम देखें सिर्फ देखना ही नहीं उस पर अमल भी करें अगर कोई चीज दुरस्त नहीं है उसको दुरस्त भी करें यही हमें जीवन मिला है हम मानव जीवन में हैं हम इंसान हैं हैवान नहीं है हमें पहचान करनी चाहिए हमें देखना चाहिए गुरबानी का एक बहुत ही सुन्दर शबद है मन तु जोद सुरूप है अपना मूल पचान के ए इनसान तुझ में बेंत ताकत है तुझ में बेंत काबलियत है तु बड़ी काबलियत का मालक है सिर्फ प्रब्लम ये है कि तु इसको समझने ही रहा अपनी योगता को समझने ही रहा अपने अंदर की उर्जा को तु पहचान नहीं रहा यही एक कारन है जो हमें सचाई से दूर करता जा रहा है मैं ये कहना चाहता हूँ आज कि मेरा मुद्दा आज गंबीर क्यों है क्योंके चंद रोज पहले मैं एक ओल्ड एज होस होम में गया हूँ वर्द आश्रम में गया हूँ और वहाँ जितने लोग रह रहे थे उनके साथ मेरी बात चीत हूँ मैं जानना चाहता था मैं जानने के लिए गया था हकीकत में मैं वहाँ कोई फरूट लेके नहीं गया कोई फूड लेके नहीं मैं गया मैं कोई कपड़े लेके नहीं गया मैं गया था वहाँ जानने के लिए कि क्यों लोग आते हैं वर्द आश्रम में वो कौन से परवार हैं वो कहां इतनी बड़ी गुर्बत है वो कौँ से लोग है जो अपने माभाप को वर्द आशर में डाल देते हैं उस बवस्ता को समझने के लिए गया था उन बच्चों के बारे में जानने के लिए गया था कि वो बच्चे कौन है वो कौँ सी अुलाद है जो अपने माँ बाप को विर्द आशरम में दकेल देती है 52 पीपल वार देयर जिसमें औरतें भी थी, मर्द भी थे और मैंने सब के साथ कुछ वकत बैठ के गुजारा उनके अंदर के इनसान को सुनने की कोशिश की सेट में दुख होता है कि हम पड़ाई के बाबजूद स्कूल, कालेज और बड़े बड़े ओदे पर बैठके भी अपने माँ बाप के साथ इतना दुर विवार करते हैं उनको इतनी तकलीफ देते हैं उनके साथ ऐसा विवार क्या ये इनसानियत है क्या आपको कोई कहेगा आप मानव हो आप इनसान के रूप में हो नहीं कहीं कमी है कहीं कमी है मैंने पूछा एक माँ से पूछा मैंने पूछा आप कहां के रहने वाले हो तो वो वृद आश्रम से केवल डेड़ किलोमेटर दूर डेड़ से भी कम होगा वो वहां से वहां पहुंची थी तो मैंने कहा क्या आपके घर में इतनी गुर्बत आगी क्या आपके बच्चे नहीं थे जो आपको संभालते उनकी आंखों से आंसू थे रो रही मैं खुद नम गया मिरे खुद आंखों से आंसू आगे जब मैंने सुना तो उन्होंने क्या कहा कि जब से ये नई नसल की लिड़कियां घर में आई हैं तब से एक अतंक फैला हुआ है घरों में मेरी बहू बैंक में जर्नल मैनेजर है और मेरा बेटा गस्टर्ड आफिसर है मैंने वहां बतौर मा नहीं, सास नहीं बतौर सर्वन्ट काम किया, फिर भी उनको पसाद लिया है अल्टीमेटली दे टुक डिसीजन है और मुझे इस वरदा शर्म में छोड़ दिया शर्म आती है, आप जैसे नौजवान लोगों को आप जैसे गस्टर आउ लोगों को इतने बड़े ओदे पर बैठे हुए लोगों को बहू के साथ मैं बात करना चाहता हूँ कि इतने काबल अफसर होके एक जनर्र मैनेजर होके आपने अपनी सास को ब्रदा शर्म बेच दिया बहुत दर्द होता है उसी तरह और लोग हूब हूब बस यही कहानी कह रहे थे जब से ये लड़की आई हैं हमारे गर बे तब से हमारे लड़कों को हमारे बच्चों को उन्होंने अपने बच्च में कर लिया बच्चों को छीन के बाग के जाना का दोंस दिखाती हैं डर दिखाती है कि हम चले जाएंगी अपने बच्चों को लेके और बचे नाकाबल लोग हैं नपुनस्प लोग हैं जो इन बातों में आके अपने माँ बाप को वर्द आश्र में डाते हैं और फिर मैंने पूछा दूसरा स्वाल कि जब कोई इनसान वर्द आश्र में पूरा हो जाता है तो क्या यहां से परिवार वालों को मैसेज आता है कि आप बहुत सिरियूस हो बहुत तकलीफ में हो वंटी लेटर पे हो कहते हैं कि यहां जो कोई मर जाता है जब हम घर पे फोन करते हैं तो वहां से जवाब मिलता है हमारा इन लोगों के साथ कोई वाश्टा नहीं इनको आप ले जो और अगन के हवाले कर दो नौसो रपे की सिर्फ लकट डलती है उन पर वैन में डालके जाते हैं स्टाफ मेंबर दो चले जाते हैं और उनका अंतमसंसकार करके आ जाते हैं अंतमसंसकार हो जाता है ये हैं हमारे बज़रुगों की हालत यहां तक ही नहीं इसके आगे आप देखोगे कोई किसी तरह से देश को बरबाद कर रहा है कोई दूसरी तरह से देश को बरबाद कर रहा है क्या इंसानियत का ये जो जामा हमें मिला था ये जन्म मिला था ये इतना खूबसूर्ट चेहरा शरीर मिला था ताकत मिली थी उर्जा मिली थी दिमाग मिला था क्या हमने इसका फाइदा ये लिया कि हम अपने ही माँबाद को बैंनों को बाईयों को जबरन तरीके से घर से बाहर निकाल दे और उनको इस हालत में छोड़ दे कि उनका पता तक कोई लेने ना जाए अरे बहुत दुख की बात है बहुत दुख की बात है आज मैं देखता हूँ अपने हिंदुस्तान में अपने परात में अपने शहरों में कि हर कोई इंसान इतना दगाबाज हो गया है देश दुरोई हो गया है कि वो जो जो काम कर रहा है उसके किये हुए काम से कौन मर रहा है मुआशरा सोसाइटी के लोग किसी की माँ किसी की बेहन किसी का भाई किसी का घरवला किसी की घरवली क्यूंकि हमारे जहन में सिर्फ एक बात आगी है हमने पैशा कमाना पैशा कि हम अमीर हो जाएं देश में हिंदोस्तान में हमारा नाम हो जाएं वो किस तरीके से हम कमाते हैं उसका फिर हम नहीं सोचते मुझे अभी एक बहुती दुखदाई बात का पता चला कि हमारे कुछ लोग जो दुखदाईय तियार करते है छोटे छोटे अधारे बनाके उन्होंने बहुत बड़ा एक बिजनस तियार किया हुआ है और उस बिजनस में क्या नहीं वो करते क्या नहीं वो बेचते द्वाईयों में मलावट बहुत उंचे दर्जे की खाने पीने वली चीजों में मलावट बहुत उंचे दर्जे की फलू में मलावट बहुत बड़ा जहर हमें मिल रहा है मैंने देखा कि हम गरीब लोग हम जब मार्केट में जाते हैं हम देखते हैं सस्ती से सस्ती चीज डूडते हैं कि हम हमारी शेहत ठीक हो जे रोग चाहे कोई भी हो आज कल यहां पर आईड्रॉप की बात ही ले लो आईड्रॉप में मुझे पता चला है कि वो लोग जिनके पास इतने बड़े सिस्टम ड्वल्ट सिस्टम नहीं है द्वाईयों को बनाने के लिए उन्होंने अपने तरीके से द्वाईयों को तंदुस्त बनाने के लिए उसको साफ करने के लिए कुछ ऐसे तरीके डूडे हैं और यह लोगों की आँखों को ठीक नहीं करते यह उन्हें अडिक्ट कर रहे हैं और बार बार फिर वो आई ड्रॉप लेने पड़ते हैं मुझे पता चला इस परांत में के आई ड्रॉप में क्या मिलाया जा रहा है एसिड, तजाब कैपसुल बनाया जा रहे है उसमें क्या डाला जा रहा है pain relief capsule steroid डाला जा रहा है जहर डाला जा रहा है अरे मैं पूछता हूँ आप इस तरह से पैसा कमा रहे हो कोई और भी आपको मार रहा है ये कमाई शाम को आप फल लाते हो परिवार में बैठके खाते हो वहाँ फल से कमाई की जा रही है वहाँ भी जहर है एक दूसरे पर नरंतर ने चक लगा हुआ है और हर कोई एक दूसरे को मारने के लिए तैयार है मैंने की बात इस दर्द को देखा मैंने की बात MLS के साथ बात की मैंने MPs के साथ बात की क्या मेरे प्रांत में मेरे देश में हर जगा इस तरीके से लोगों को मारा जाएगा तो उन्होंने कहा कि बाबा जी हम आपके साथ हैं हम इस लडाई में आगे चलेंगे हमने इंसानियत को मरने नहीं देना हमने लोगों को गरीब जनता को मरने नहीं देना हमने इनको ड्रग अडिक्टेड नहीं बनाना आज हमें देखना होगा हमने बेजे हैं सेंपल टेस्ट करने के लिए क्या जो तत्व हमें सुनाएगे हैं क्या वो तत्व हैं वहाँ में उसमें वो चीजें हैं अगर हैं तो सच मुच इस बात को बहुत गंबीडा से लेना पड़ेगा कि इन्सान इन्सान को मारने के लिए हमें पाकिस्तान से कोई नहीं आ रहा हमें और कहीं बा Wrap का खतरा नहीं है हमें अगर कोई मार रहा है तो हमारी बुजदली हमारी नासमजी मार रही है और हमारे अंदर एक एक जो भूख है हम जो भूखे लालची हो गए है उस लालच में आके पैशा कमाने के लिए हम आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं और मानमता का अंत करते जा रहे हैं हमें उन देश दुरोईयों को डूंडना होगा उनको जमीन से भी बार नकाल के देखना होगा जो हमारे बच्चों को हमारे परिवार को हमारे बज़र्गों को हमारे इंसानियत को खत्म करने पर तुले हुए है हमें डर टेररिजम से कम हो गया हमें इन टर्रिश्टों से दर्द जादा है कि जो लोग हमें फल में जहर एक छोटे-छोटे गूल गपे बेचने वाले उस पानी में भी जहर मलाया जाता है उस पानी में भी जहर मलाया जाता है ताके वो स्वाधी हो जाए वो हमारी जीब को हमारे टेस्ट वाल पूले हम बार-बार वहां जाते हैं खाने के लिए ये गंबीर मुद्दे हैं इन पर सोचना होगा और उन लोगों को उन बच्चों को उन नोजवान बच्चों को मैं कहना चाहता हूं कि आज आपके माँबाप आपने वृत आश्रों में छोड़ा है कल यही नसल आपके बचे आपको वहां छोड़ेंगे खत्म करो इस दरिंदगी को खत्म करो इस पागलपन को आओ और जाओ वहां ओल डेज हाउस में वहां जाओ वरद आश्रम से अपने माँ बापको वापस ले कि आओ अगर आपमें इनसानियत है अगर आप इनसान हो तो जाओ उनको वापस लओ वो आपके लिए तड़ परे हैं वहाँ कोई कमी नहीं है कपड़े मिलते है मैडिशन मिलती है रोटी मिलती है अच्छा बिस्तर लगा हुआ है अगर वो उनके दिल में दर्द है तो केवल सिर्फ आपके लिए है वो आपको इतलाश में है और आपने उनको दर्करार कर दिया छोड़ दिया आज हमें देश के लिए आओ मिलके एक आवाज उठाएं कहीं भी कोई भी मुद्द होगा बाबा स्वरंजी से सामने ले कहाँगा अपने किरदार में जांको इनसान बोलने के लिए आया है मृत्यू डंड नहीं देना है हमने अपने माबाप की इज़ित करनी है उनको विर्द आश्र में नहीं छोड़ना है अगर यही चलता रहेगा तो आप लोग हम लोग सभी एक ना एक दिन मौत के मुँ में चले जाएंगे मैं आप से इतनी ही बिनती करता हूँ मेरी ये सला है नेक मश्वरा है कि जो जो करने वाले हो अपने आपको संभालो नहीं तो ये लोग आपके घरूं से आपको बाहर निकालके बड़े बड़े लोगों के मजश्में को आग लगाते देखा है जो लोग देश दिरोई हैं उनकी हालत ऐसी ही होगी आपने किस डंग से धन कमाया आप किस डंग से आप विवार कर रहे हो समाज के साथ खिलवार कर रहे हो ये नहीं चलेगा आने वाले वक्त में नहीं चलेगा बहुत कुछ है जो खतम हो जाएगा हमारे पास इतने इतने इंस्ट्रूमेंट है जिससे पता लगाया जा सकता है कि आपकी मन सकता क्या है आप किस नेचर के लोग हो आप में क्या क्या गुना किये हुए है किस तरह से लोगों में दैशित और वैशियापन पहदा कर रखा हुआ है वकत आएगा और ये लोगों को इनका चेहरा सामने किया जाएगा तो मैं उमीद रखता हूँ कि आज कोशिश करो अपने आपको जादा अपने आपको शेर मत बनाओ लेकर अपने आप में तबदीली लाओ संजीद की लाओ ताकि आप देश के लिए एक अच्छे इनसान बनके काम कर सको मैं यही चाहता हूँ इस मुद्ध के साथ आज हूँ कर मैं किसी और मुद्ध के साथ हूँगा मैं देश की सचाई अंदर की सचाई को आपके सामने लाओंगा ताकि हम किसी भी समाज में कोई व्यक्ति नहीं कर सकता जितनी देर तक हमारे लोगों में शक्ती न आएगे जितनी देर तक हम नहीं आगे बढ़ेंगे इतनी देर तक कुछ नहीं होगा मेरे इतने शबत परवान करो वाहिगुर जी का खालशा वाहिगुर जी की फते